विख्थार लगतार बिहार में केंद्रिय मंत्रमंडल के विश्थार की चर्चाएं तेज हो रही हैं इस चर्चाओं को ले करके कई कयास लगाया जारहे हैं कहाई यह जा रहा है कि आर सी प्रिसिंग का दिल्ली जाना इसी से जूड़ा हुआ है वहीं पसुपति कुमार पारस का भी अचानक से दिल्ली जाना इसी से जोड़ कर दिखा जा रहा है लेकिन आपको बता दें कि इसके पीछे जो हमारे सुत्र बता रहे हैं वो कारण बहुत ही दूसरा है इस कारण के पीछे कहीं न कहीं चिराग पासवान है आपको हमने खबरों के माद्यम से कल दिखाया था कि चिराग पासवान पटना जैसे ही पहुंचते हैं वैसे जन सैलाव उमड़ पता है हलाकि कई कारेकरम हो रहे थे लेकिन सारे कारेकरमों को पीछे छोड़ते हुए चिराग पासवान ने यह सावित कर दिया कि राम बिलाश पासवान के जनाधार को सेंध लगाना किसी के वस्वे नहीं है राम बिलाश पासवान के लिये और चिराग पासवान को देख करके जिस तरह से युवाओं और उनकी पार्टी के साथ-साथ आम जनता ने जिस तरह से उनका साथ दिया चिरात पासवान और राम बिलास पासवान के जनाधार को तोड़ नहीं सकते हैं ये बातें कहीं न कहीं भारती जनता पार्टी के लिए बड़ा ही मुश्किल भरा है क्योंकि भारती जनता पार्टी के लिए उत्तर प्रदेश के चुनाव में और खास करके कहा जाए तो उस चुनाव के साथ-साथ प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की साख भी जूड़ी हुई है एक तरफ जहां प्रधान मंत्री उसी उत्तर प्रदेश से लोगसभा का चुनाव जीतकर देश के प्रधान मंतरी बने हैं वहीं एक बात और आपके सामने बड़ी तेजी से उभर कर सामने आ रही है कि उत्तर प्रदेश भारते जनता पार्टी के लिए प्रतिष्ठा का प्रस्न बन गया है क्योंकि बंगाल की हार को कहीं न कहीं उत्तर प्रदेश में भाजाना चाहती है भारते जनता पार्टी और इ इन सारी बातों को लेकर के जो सामने बात आ रही है उसमें एक चीज तो पक्का है कि पसुपति कुमार पारस को फोन करना और फोन करके ये बताना कि डिल्ली तलब किया गया है और इन सारी बातों का मतलब कहीं न कहीं इस बात से नहीं कि उन्हें मंत्री मंडल में सामिल किया कि या तो वो अपने बिचार को बदल दें या फिर वो चिराग पासवान के साथ फिर से पुराने रिष्टे कायम कर लें क्योंकि इससे सिधा घाटा कहीं न कहीं भारते जनतापाटी को होता नजरा रहा है इन सारी बातों को लेकर के जो हमारे सुत्र बता रहे हैं कि पसुप कहा यह जा रहा है कि मंदल विष्टार अमित सा नहीं बलकि परण मंत्री नरेंद मोदी का विशेशा धिकार है और इसके लिए चिराग पासवान ने भी बातों बातों में इशारों में ये बात जरूर कह दिया था कि ऐसी कई खबरे आई हैं बहुत सारे लोगों को मंत्री मंदल में सामील होने की बात की जा रही है मैं हर किसी पर जवाब नहीं दूगा जब ये वाद फाइनल हो जाएगी तभी मेरा जवाब आएगा और अब जो हमारे सुत्र बता रहे हैं उसमें सिधी सी बात है कि पसुपति कुमार पारस और चिराग पासवान में जो मसल जाए और कहीं न कहीं पसुपति कुमार पारस से जादा चिराग पासवान से नजदी की बढ़ाई जाए क्या होता है यह तो भविस्थ के गर्व में हैं लेकिन जो सुत्र बता रहे हैं उसमें भारती जंता पार्टी को अपनी साक बचाने की होड नजर आ रही है जुड़ को घंटी बा उकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक ख़बर रुवा मुफ्त में मिल जाए अगर रुवा पत्रकाजिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता नहीं तो ज्वाइन बटन दबा दी पेटियम नंबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद